बंधुरां आज क्या मी क्लास ट्रेनेर ABTA 2013 टेस्ट पेपार थेके इंगलीश एरुपर पेज नामबार 837 तमादे साथे खुब सुन्दर भाबे आलोजना करबो तमादेर बोजान और चेस्टा करबो बंधुरां तमादेर पत्तेक के सेस्पोंत देखार जोनो अंडोत करलां तमादा पत्तेके सेस्पोंत देखे नेबे एबं भालोकोडे सुने नेबे सुरु करची एबीटी ए दुहाज तेईस क्लास 10 पेज 837 इंगलिस सेकेंड लाइग्वेज पोथमाचे सिन आर सिन थेके पोथमाचे प्रोज प्रोजटी निया होईची आरके नारायन रोचीतु फादर सल्प नामोक प्रोज़र यूनिट 2 थेके निया होईची बोंधु सुरु करची एबीट 1. समी्स फदर प्रोज़र है नियाा है समीर बाबा एक ती दिरगो प्रोज़र छिथी लिखेंची यृचेँ निया होईची निया प्रोज़़र निया होईच्टु नुमबर 2. अच्ट्यच इच्ट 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 फर्म ए श्तो बाबा चीठीटी पोधान सिख्खो केर उद्दस्च लिके छिला ना, option D is the right answer. Question 4. Samuel's face was not fair complexion. Samuel एर मुखे डंग फर्शा छिलो ना, option D is the right answer. Question 5. Sammy was asked to deliver the envelope to the headmaster. Sammy के पोधान सिख्खो केर काजे खाम्टी पोंग छिदी ते बला हो छिलो, option B is the right answer. Question 5. एर पर याचे बी एद्दाग. Fill in the blanks, 1 in to 3 equal to 3. एकाने complete sentences जे तीन टी आचे एक नामबर को तीन नामबर. First, number 1. Sammy felt when he went to school that he was the worst boy on earth. School ए जावार समय समीर मने होई छिलो, जे से पीथी भीर सबचेक खाड़ाप छिले. Next, number 2. Samuel looked dark with thin mustache on seven check and yellow coat. मने देखे नाओ, Samuel देखते कालो, पातला गोब्बी सिस्टो नाकामानो गाल एबं होलुद कोट. Next, number 3. Headmaster was written a letter by Sammy's father. पोधान सिक्को के सामीर भाबा एक चीठी लिखे छिलो. बंधुरा, एर पड़े आचे Cth दाग. एखाने की कोत्ते दीचे जानो, बला आचे state whether the following statement are true or false, supporting with appropriate extract from the text. बंधुरे एखना true false आचे. जोदी true हाई true लिख थावे, false ले false लिख थावे. एबं तार साथे अबोस्चोई, अबोस्चोई, सापोटिंग स्टेर में लिख थावे, कोस्चन आचे दूटो, दू नामबर कोड़े 4 नामबर. अथा true आथे बाँ false ओचे किना तार जुन आचे एग नामबर, एबं supporting state में लिख थावे, तार जुन आचे एग नामबर, एके एके दूटो आचे दूटो आचे दूटो ने चान नामबर. सुरू करची first question, question number one. सामीर भादर रोट a brief letter to the headmaster. सामीर भाबा पोधान सिख्व केर काचे हिटी संकीप्त चीठी लिखे चिलें, एड़ा false ओवे, आ लिख थावे false. supporting statement देखे नाम. Father had composed a long letter to the headmaster. next, number two. As सामी प्रोटेस्टेट, हिच फादर चेंट हिज माइंड. सामी पोतिबाद करार साते साती तार बाबा तार मन परिवत्तों करुछी लो. ना, एटा false अबे, आलिक थावे. False, supporting statement. No amount of protest from सामी would make him change his mind. बंधुरा, एर पड़े दुएद दागर पोएम आछे. आर पोएमटी निया होईचे, टेड हीवरो चीतु. My own true family नामग पोएम थेके निया होँचे. सुरुकरची पोएम थे कोस्चेन कोलो पोथमा चे एद दाग. टीक दा, correct alternative. 1 into 4, equal to 4. एकाने, चाट्टी alternative कोस्चेनाचे, एग नामबर कोडे, चान नामबर. सुरुकरची, first question, question number 1. The word nobly means unsteady. Nobly माने austher. Option B is the right answer. Next, number 2. The narrator's secret is inside the bag. बाद्नोना कारी रह सोर्वे चे तर बादे, option B is the right answer. Question 3. The word kwak means love. Kwak माने होलो अट्टुहासी, option A is the right answer. Question 4. The poet was looking for a stag. Kobi एक्टी होरीन, खुद छिलेन. Option C is the right answer. बंधुरा, एर पर्याचे बिएद दाग. Answer the following questions, 22 equal to 4. एखाने दुटी कोस्चेनाचे, दुनामबर कोरे, चान नामबर. सुरुकरची, first question, question number 1. Name the poem and the poet, Kobi ता ओ कोबिर नाम बलो. The name of the poem and the poet is My Own True Family and Ted Hughes, respectively. सुरी, कोबिता ओ कोबिर नाम जथा क्रमे आमा नीजर सुत्तिकारे पुरिबार, एबंग टेड हुज. Next, number 2. Whom did the speaker meet in the okud? ओग बागाने कोबि कार साते द्याखा कोरे चिलेन. Answer the speaker meet an old woman in the okud. ओग बागाने कोबियाग बिद्धो मुहिलार साते द्याखा कोरे चिले. बाँधिर, एर परिया चे, unseen. एखाने खुब सुन्दोर एबंग छोट्ट पर्याक्ट अंसिन द्याचे, पुरू अंसिन्टर बंगला मानेटा. आमी तुमादे परे सुनाची तुमारा सुने नाओ, एबंग तुमड़ा आमार साते साते पोर्ते सुरु करो. ओके, देखो. देखेनाओ, एबंग तुमारा पोर्ते सुरु करो. The afternoon session of the school was attended by some 8 or 10 students. Both boys and girls. स्कूलेर बिकेलेर ओधिवेशने छेले ओमी उभाई 8-10 जन छात्र चात्ति अंक्षगोन कुर्तु. Except for ओपु, they had all brought mats to sit on. ओपु छाडा सबाई बसार जन मादूर नियास्तु. ओपु had no mat, ओपुर्कुन मादूर छिलोना, but his mother had given him an old thread bear rug. तार कुन मादूर छिलोना किंदु तार मा, ताके एकटी पुरानो कम्बोल दीतो. The classroom was open on all sides. Classroom टार पुर चार दिया फाका, सुदु माता चात्ता चे बाकिशा फाका कुनो देवाल नै. एकटी परी पर्वो चारी दिक टा सेनिको के चारी दिक खोला छिलो. एर परी आचे, there were no walls, शिकाने नाचे लो कुनो देवाल. Neither was there a fence outside to limit the views. नाचे लो कुनो बैरा जा बाइड दिसो के आठका ते पारतो. माने कुनो बैरा हो थाकेने, कुनो देवाल हो थाकेने. Inside were the students sitting in rows. भेतोरे छेलेरा सारी वद्धो हैं बोस्तो. Outside was the jungle. आर बाइडे छिलेक्टी jungle. Behind the house to the west lay the orchard. Which the schoolmaster had inherited from his ancestors. बारीर पोस्त्ची में पेचुन दिके बागान रोई छे. जा schoolmaster उटा पुरवपुरुश्दे कास्ते के उत्तोराथिकार सुत्ते पेचिलेन. The afternoon sun was bright and warm. बिकेलेर सुर्जो छिलो उस्नो एबां उज्ज्वल. It's sewn into the room through the orchard trees lighting off the bamboo pillars which supported the roof. एटी बागानेर गाचेर मोध्धे दिये घरे अलोकितो होय छिलो. बासेर स्तंबगुलीका अलोकितो कर छिलो जा छात्ची के आटके धोरे रेके छिलो. There was no other house in sight. आसेर पासे कुन बारिट चिन्नो पाउज्वन्तो छिलो ना. नाथिंग बाट जस्ट जांगल एन्दा उट्चेट. सुध मातो जांगल आर फरेर बागां छिला आर कीशुई छिलो ना. एन्दा न्यारो उपत एवांगल शोरू गोली रास्ता छिलो. फिच लेड टु दा पाउज्वन्तो जादे स्कूलेर मोधे जावाजे तो. बाई स्कूलेर दीके जावाजे तो. The pupils were memorizing their lessons by reading them aloud. चात्यो चात्यी रा उच्चो शरे पोरे तादेर पाठ मुकोस्तो कर छिलो. Their voices were pitched in different keys and as they chanted they swung their heads backwards and forwards to aid the process. तारा बिभिनुरकम सब्दो कर छिलो एवांग तारा हेले दूले मुकोस्तो कर छिलो. Now and then the schoolmaster's voice rose above the din. माझे माझे स्कूल मास्टरे गलाड आवाज बार बार धेसे उठ चिलो. बंधुरा एर पड़े आमें आन्सिन्थे कोस्चन गोल सुरुकरची पोथ माचे एर दग. Put tick mark on the appropriate box 1 into 6 equal to 6. एकाने छटा alternative कोस्चन आचे एक नामबर कोड़े छो नामबर. सुरुकरची फर्स्ट कोस्चन, कोस्चन नामबर वन. The schoolmaster's voice was rude and loud. Schoolmaster ए कॉंटुछलो कुप उच्चो आवाज कारी, option B is the right answer. Question 2. The students were reading noisily. चात्तोरा सोसब्दे पोर्चिलो, option E is the right answer. Question 3. The afternoon sun was bright and moderately hot. B केलेर सुज्चो उज्चो लेवाँ माज़ारी उसनु छिलो, option C is the right answer. Question 4. The students were learning by responding. सिख्धिरा ज्वबाब दीते दीते सिख छिलो, option C is the right answer. Question 5. The school had not only boys but also girls. स्कूले सुदु छेले राई छिलो नामेराउ छिलो, option B is the right answer. And the last question, question number 6. The roof of the school was supported by the pillars of bamboo. बिद्दालोयर छाद बाशेर्स तम्भुधारा समुर्थी ते छिलो, option C is the right answer. बंधुरा, एर पर आचे बिद्दाग. राइट T for true and F for false in the box. प्रोभाइटेड एड़ सप्प्लाई सापोर्टिंग एक्स्प्रेशन फ्रम्दा पैसेज. बंधुरा एकना true false आचे तीन्टी आचे. जोदी true हाई T लिख्थावे और जोदी false हाई F लिख्थावे एवं तरसाते अबोस्प्रेशन सापोर्टिंग स्टेर्मेंट लिख्थावे. कोस्चिन आचे तीन्टे दू नामबर करे चान नामबर. अथा true आथबाट false आचे किन ताज़ू नाचे एकनाबर. एबंग सापोर्टिंग स्टेर्में लिख्थावे ताज़ू नाचे एकनाबर आके एके एके दूई तीन्टे आचे तीन्टे नामबर. सुरू करची फर्स्ट कोस्चेन, कोस्चेन नामबर वन. All the students, including Ophu, had brought mats. Ophu सहो सब जात्र मादू नेश्चे लो, एड़ा फाल्स हबया लिख्थावे एके. सपोर्टिंग स्टेर्में देखनाओ. Except for Ophu, they had all brought mats to sit on. Next, number 2. This session of the school was held after 12 noon. The afternoon session of the school was attended by some 8 or 10 students, both boys and girls. And last question, question number 3. The school master owned a vegetable garden. School master एक्टी सोबजी बागान ये मान्डी छिलो, मा लिक्छिलो, ना, फालीर बागान. ताइटा फाल्स होबया लिख्थावे एक फाल्स सापोर्टिंग स्टेर्में देखनाओ. Behind the house to the west lay the orchard, which the school master had inherited from this ancestor. बंधुर, एर पर आचे सेच दाग. अंसर दे फॉलिंग कॉस्चेंस, 24 इकाडवीट. चाट्टी कॉस्चें आचे दू नांबर कुडे, 8 नांबर. सुरुकर्ची फर्स्ट कॉस्चेंस, कॉस्चेंस, नांबर वान. How was the school room? School room ठा क्या मोंचिरो? अंसर देखनाओ, the classroom was open on all sides. There were no walls. Neither was there a fence outside to limit the views. Inside were the students sitting in rows. Outside was the jungle and the roof was supported by the bamboo pillars. माने देखनाओ. सेनी कोखो चाड़ी दीगे खोला छिलो. कुनो देवाल छिलो ना बाइडे एक्टी बैरा छिलो एबं भीत्वरे चात्तोरा सारी बद्धाय बोशे छिलो. बाइडे छिलो जांगले बं चात्ती बाशे स्तम्भुदारा समोर्थी तो छिलो. Next, number two. Describe how the students was memorizing their lessons. सिखात्ती रा कीभावे तादेर मुकस्तो कर छिलो ता बन्नो ना करो. अंसर देखनाओ. The pupils were memorizing their lessons by reading them aloud. Their voices were pitched in different keys and as they chanted, they swung their heads backward and forward to aid the process. माने देखनाओ, चात्तोरा उच्चो सरे पाठ कोरे तादेर पाठ मुकस्तो कर छिलो. ताला बिभिन रखम सब्दो कर छिलो एबां माथा साम्ने ओ पिछोने दिए कोरे पाठ मुकस्तो कर छिलो. Next, number three. Next, question number three. What lay behind the house to the west? First, बारीर पिछोने पोस्ची में की आचे? Behind the house to the west lay the orchard, which the schoolmaster had inherited from these ancestors. बारीर पिछोने पोस्ची में दिए बागान आचे, जा स्कूल मास्टा तार पूरो पूरुस देर कास्ते के उत्तुरा धिकार सुत्ते पे चिले. Next, number four. Whose voice rose, how, and then amidst the voice of the students memorizing their lessons. यकोन चात्तोरा तादेर पाठ मुकस्त गर चिलो, तकोन कार कांठो सर किभा बे सुनते पाया जाचिलो. Answer, the pupils were memorizing their lessons by reading them aloud. Their voices were pitched in different keys, and as they chanted, they swung their heads backwards and forward to aid the process. Now and then, the schoolmaster's voice rose above the din. माने देखेनाओ, छात्तोरा उच्चो सरे पाठ कुरे तादेर पाठ मुकस्त गर चिलो. तारा बिभीन रखम सब्द कर चिलो, माथा सामनेद दीके, पिछन दीके, कुरे पाठ मुकस्त गर चिलो. Schoolmaster ए गवालरावाज बारबार भेसे उटलो. बांधुरा, एर पाठाचे section B, grammar and vocabulary, चारिद्दा. Write the correct alternatives to fill in the blanks, वाइन दो थरी, कल थरी. एखने वर्ब दिये सुन्नुस्तान बन कोते दिजे तीन टी आचे, एगनाबर कुर तीन नाबर आंसार सहो परची देखेनाओ. When I was returning from the market, जोखनामी बाजार्थी के फिरी ते चिलाम, I, आमी, सौ, आमी, देखे चिलाम, an old man. He seemed to have lost his way. ताके मने होच्चलो से पाथ हारिये फेले छे. आंसार थाले होलो, was returning, सौ, एबं, लोस्ट. जोखन बाजार्थी के फिरी चिलाम, एक जोन बिद्धो के देखलाम, मने होच्चलो से पाथ हारिये फेले छे. बंधुराम, एर पड़ आचे, पाचेट दाग, डू आज डाइरेक्टिर, पाचेट दागर, ए. Fill in the blanks with appropriate article or preposition. 1 into 3, equal to 3. एखन आर्टिकेल, एबं, प्रेपोचिशन दे, सुन्नो स्ताम्रून कोते दिजे, 3T आचे, एक नामबार, कोड़े तिन नामबार. आनसार सोहो पूर्ची. Yesterday a man came to my house. I asked the man, आमी लोक्टिके जिग्गा सागोलाम, the reason for coming, एड़े F.O.R. for coming to my house. ग्वातोकाल, आमार बारीते एक जिग्गा सागोलाम, लोक्टिके आमार बारीते आसार काओन, जिग्गा सागोली छेलाम. 2, the, for. बंधिरा, एर पड़े आचे, बीएद दग, 30 ग्रामरा आचे, एक नामबर, कोड़े तिन नामबर, 1st, number 1, the old man was so weak, that he could not work. एकाने omit कोत्ते बलचे, टूटाके, माने, एकाने कोत्ते दीछे, टूबा बलचे, एकाने rewrite using two, माने two दिया लिखते बलचे, माने simple sentence एक कोत्ते दीछे, एका माने सखोले चानी, माने देखनाओ, बीध्धोय आत्तो दूर बाल जे हाट ते पारतो ना, आन्सराबे, the old man was too weak, too weak, बीध्धोय लोक्ते हाट ते खुब दूर बलचे, नेक्स्ट, नम्बर टू, सामी सेट टू हिज फादर, I have a headache, नेर सेंचेंच गोत्ते दीचे, एसाटिप सेंटेंसे आचे, हाँ, माने देखना, सामी तर बाबा के बोल्लो, आमार माथा बैथा कोड़चे, सामी टोल्ड हिज फादर, that he had a headache, सामी तर बाबा के बोल्लो, जे तर माथा बैथा कोड़चे लो, लास्ट नामबार थ्री, ए तिनेर ग्रामाट्टा तुम्रा बोल्बे भूल होईचे की ठीक होईचे, लेट आस प्ले फूटबल, चलो फूटबल खेली, भाईस्टेंच कोती दीचे, ओके, तुम्रा आमाके बोल्बे ए एटा इंपाटिप सेंटेंसे आचे, एटा इंपाटिप सेंटेंस आचे, एटा आदेव ठीक होईचे, ना भूल होईचे, तुम्रा आमाके अबस्टे बोल्बे गिन्त, एटा माँ जाना नाई, लेट फूटबल बी प्लेड बायास, लेट फूटबल बी प्लेड बायास, चलो फूटबल खेला जक, बंधुर, एर पड़ाचे, सिएद दग फ्रेजल भाब, तीन टी आचे, एग नामबर कोड़े तीन नामबर, तो क्री की बलचे, की की फ्रेजल भाब एखेने दे आचे, तुम्रा देखेना, लुकडाउन, आपण मने घृना केडा, पूटवन मने खेल, पोटवन मने खेल, तॉनबाचे, पॉटवन मने, बितार आण केड, तॉनड डाउन मने, पुटवन Мने, मने, बितार मुटवन केड, सुरु कडची , गिप्स एमांग स्टुडेंस डिस्टीब्यूटेड पस्टेंस आचे एटा हच्छे तमा बितराण करा थले गेब आवय बश्वे दा मैन गेब आवय दा गिप्स एमांग दा स्टुडेंस लोक्टी छात्तो देर मोदे पुरोष्कार बितराण कोडे छिलो Okay and last number three He Owned a nice Dress ओट्टा pastence ये आचे, भीट हुए तुए तु आचे आ ए आरे पास्ट फोमचे ओड थाल पूठ्ट्ट्रा थीडे फामीट याक थाले पूठी बशेवे, he put on a new dress सेक्टि नूतुन पुषाख पुड़े चीलो बंधरा एरपट आचे अनसिंथे का मिनिंग चाट्टे आछे दू नामार खूल आठ नामार फस्ट नामार वण फोरेष्ट माने बन ज्ञंगल माने जॉंगल नमबाट्ट्टू फोरफादर माने पुड़ोपुरसं आनसेस्टर्स माना चे पुड़ोपुरुसं नामबा थ्री, गार्डेन अफ्रोट्स, मने फ्वालेड बागान, ओर्चाड मना चे फ्वालेड बागान, अल्लास्ट नामबार फोर, नाट उआइड मने प्रोस्तो मनोई, मने चावरा नोई, मने न्याडो, मने संकिर नो, ओके? बंधुराम, तोमड़ा जरा सेस्पंद सुनले, बाद देखले, तुमादे सकोल के, हामी धन्न बाद जानाई, बंधुराम, एकानी सेस्कोची फिर्योटी, सुन्दो थागवे, सूस्तो थागवे, टेक क्यार, ठैंक्यू, जय हिंद, बंदे मातरम,